Hello friends, welcome to our channel ThePrishitaShow. आज का हमारा टॉपिक है टेन टू ट्वेल्व मंथ्स के बेबीज़ की क्या क्या एक्टिविटीज़ होती हैं, क्या क्या ऐक्टिविटी वो कर सकता है, उन एक्टिविटीज़ में आप कैसे उसको हेल्प कर सकते हो और क्या क्या ऐसे साइन होते हैं जो बच्चा नहीं कर रहा है या जो साइन बच्चा दे रहा है उस केस में आपको एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। यही आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हमने वीडियो किए हैं ज़ीरो मंथ्स से लेके नाइन मंथ्स तक के बेबीज़ के लिए। अगर आपका बेबी उस कैटेगरी में है तो जाके आप वो वीडियोस देख सकते हो। और 10 से 12 महीने का है अगर आपका बच्चा तो ये वीडियो आई होप आपके लिए यूज़फुल रहेगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें। तो शुरू कर लेते हैं। टेन टू ट्वेल्व मंथ्स में बेबी आपका क्या क्या कर सकता है। इससे पहले हमने बात की थी कि वो थोड़ा सा सपोर्ट लेके, मतलब बेड के सपोर्ट से या सोफ़ा के सपोर्ट से थोड़ा सा खड़ा होना सीख जाएगा और उस टाइम पे आपको उसको हेल्प करना था थोड़ा सा चलवाने के लिए सपोर्ट से ही। और अभी जो है टेन टू ट्वेल्व मंथ्स में बेबी आपका सपोर्ट से बहुत अच्छे से चल पाएगा अगर आपने उस टाइम पे उसको थोड़ा प्रैक्टिस कराया है और बेबी थोड़ा एक्टिव है तो टेन टू ट्वेल्व मंथ्स में कुछ चीज़ों को पकड़ के बेबी आराम से चल सकता है। कुछ बच्चे जो बहुत एक्टिव होते हैं वो वैसे भी चलना स्टार्ट कर देते हैं, बट मैक्सिमम केसेस में देखा गया है कि टेन टू ट्वेल्व मंथ्स में बेबी सपोर्ट से अच्छे से चल पाता है। फिर है कि वो बिना सपोर्ट के अच्छे से बैठ सकता है, अपना सिटिंग पोस्चर बिल्कुल करेक्ट पोस्चर में बैठ सकता है, उसके आसपास की जो चीज़ें हैं उनको टच कर सकता है, उनको पकड़ सकता है। तो ये सारी एक्टिविटीज़ बच्चा टेन टू ट्वेल्व मंथ्स में करता है। और घुटनों के बल जाके किसी भी चीज़ को लेने के लिए वो रेडी रहता है, क्योंकि वो प्रॉपर तरीके से अभी चल नहीं सकता, सपोर्ट से ही चल सकता है। बट जहाँ उसके पास सपोर्ट नहीं होती उस केस में बच्चा घुटनों से जाके और कुछ भी सामान जो भी उसको टॉयज़ है या जो भी उसका इंटरेस्ट का सामान है उनको लेने की कोशिश करता है। और बच्चा इस टाइम पे थोड़ा अच्छे से बोलने लगता है, वर्ड्स जो वो थोड़ा सा आधे आधे वर्ड्स बोलता था अभी तक, अभी बच्चा उन वर्ड्स को थोड़ा सा करेक्ट, थोड़ा सा क्लियर बोलना स्टार्ट करता है। जैसे मम्मा वो पूरा बोल पाएगा, पापा ये पूरा बोल पाएगा। और घर में जितने भी जितने भी लोग रहते हैं लाइक दादा दादी बुआ नाना नानी एंड ऑल, जितने भी आपने उसको सिखाए हैं या जितने भी आसपास लोग रहते हैं उनको वो करेक्ट तरीके से बोल पाएगा। और वो जो भी चीज़ें आप उनको बताओगे, और जैसे मैंने आपको पहले वीडियो में कहा था कि बच्चे से बात करो, आप उसको बताओ जो भी आपके रूम में या जो भी आपके घर में छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो डेली आपके यूज़ में होती हैं, लाइक बच्चे को बताओ ये फ़ैन है, ये एसी है, ये टीवी है, इस तरीके से मतलब छोटी-छोटी चीज़ें आप बच्चे को बताओ तो वो कुछ-कुछ वर्ड्स को पिक कर पाएगा, कुछ-कुछ वर्ड्स वो इस टाइम पे अच्छे से बोल पाएगा।
आप जब उसको गोदी में लेने के लिए अपने हाथ बढ़ाओगे तो वो अपने हाथ बढ़ाएगा, उसको समझ में आएगा कि उसको आप अभी गोदी में लेना चाहते हो। बेसिकली टेन टू ट्वेल्व मंथ्स में बच्चे की समझ थोड़े अच्छे से डेवलप हो चुकी होती है, बच्चे को चीज़ें अब समझ आनी शुरू हो जाती हैं, उसको समझ में आता है कि आप क्या साइन दे रहे हो या आपका क्या डिमांड है या वो अभी क्या डिमांड कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें, मतलब वो अभी बोल सकता है, आप गोदी में आने के लिए उसको बुला रहे हो तो वो गोदी में आने के लिए अपने हाथ बढ़ाएगा, या इवन आप उसको नहीं भी उठा रहे हो तो वो आपको साइन देगा कि आप मुझे गोदी में उठा लो, इस तरीके से। तो इस टेन टू ट्वेल्व मंथ्स में बच्चे की सोच अच्छे से डेवलप होती है, बच्चे की बच्चे का एक्टिविटीज़ और ज़्यादा बढ़ती हैं, जो नाइन मंथ्स में थी वो और ज़्यादा उनको इम्प्रूव करने की कोशिश करता है। बस आपको बच्चे को थोड़ा सा हेल्प करते रहना है कि बेबी को क्या क्या एक्टिविटीज़ करनी है, या जो वो एक्टिविटी कर रहा है आप उसको एनकरेज करो तो वो उस एक्टिविटी को और ज़्यादा और अच्छे से करने की कोशिश करेगा। इस टाइम पे बेबी कुछ छोटे छोटे वर्ड्स को भी समझता है। जैसे आप उसको अभी तक प्रैक्टिस करा रहे होगे तो आप अगर उसको बोलोगे नो तो उसको समझ में आएगा कि ये काम आप नहीं करने के लिए बोल रहे हो, या आप उसको बोलोगे आओ या आ जाओ तो वो आपके साइड आएगा, या जिस भी लैंग्वेज में आप उससे बात करते हो वो आपके ऊपर डिपेंड है। बट जिस तरीके से आप बात करते हो, जिस तरीके से आप उसको समझा रहे हो तो वो छोटे छोटे वर्ड्स को वो समझना शुरू करेगा और जैसे आप उसको बोलोगे तो उसको समझ में आएगा कि आप ये बात उसको बोल रहे हो। अब बात कर लेते हैं कि आप कैसे कैसे उसको हेल्प कर सकते हो ये सारी एक्टिविटीज़ में और ज़्यादा वो अच्छे से सब कर पाए। तो आपको क्या करना है, सबसे पहली चीज़ तो मैं हमेशा बोलती हूँ कि जो सबसे पहली चीज़ है वो आपको मालिश का ध्यान रखना है। ज़ीरो मंथ से लेकर टू इयर्स तक आपके बच्चे की मालिश बहुत अच्छे से करनी है। आप जितने अच्छे से उसकी मालिश करोगे उतनी ज़्यादा एक्टिविटीज़ बच्चा कर पाएगा, उतनी जल्दी कर पाएगा और उतने अच्छे से कर पाएगा। उसको एक्टिविटीज़ करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि बेबी को आगे बहुत कुछ करना होता है। बेबी को चलना सीखना है, बेबी को बोलना सीखना है, उसका माइंड थोड़ा सा डेवलप होना चाहिए, उसकी बॉडी स्ट्रांग होनी चाहिए, उसका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें करने के लिए बेबी को आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प की ज़रूरत है और वो हेल्प हो पाएगी जब आप उसको अच्छे से मालिश करोगे। सेकंड आपका रोल होता है बच्चे को अच्छी डाइट देने में। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिक्स मंथ्स तक तो बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग पे होता है, आफ्टर सिक्स मंथ्स उसकी सॉलिड की जर्नी स्टार्ट होती है और वो जर्नी आप कितना उसको अच्छा बनाते हो, क्योंकि बच्चे की डाइट पे ही डिपेंड करता है उसका ये सारी एक्टिविटीज़ करना भी, क्योंकि जितना अच्छा न्यूट्रिशन उसके अंदर जाएगा, जितना अच्छा फूड उसके अंदर जाएगा, हर दो से तीन घंटे में आप बेबी को खाना खिलाते रहो और उसकी डाइट का अच्छे से ध्यान रखो कि उसमें प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन्स वगैरह सब कुछ हो, क्योंकि दिन में आप दो से तीन मील उसको देते हो, दो एक दो स्नैक्स उसको देते हो, तो आप इस तरीके से एक पैटर्न बना लो कि क्या क्या आप बेबी को अच्छे से दे सकते हो। हालांकि हमने एक वीडियो किया हुआ है इसके ऊपर कि आप बेबी को क्या क्या खाने के लिए आप दे सकते हो, तो वो वीडियो भी आप जाके चैनल पे देख सकते हो। तो बेसिकली डाइट का बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है इसमें बच्चे की एक्टिविटीज़ करने में, तो वो भी आप हेल्प कर सकते हो उसको अगर आप अच्छा डाइट उसको देते हो।
पानी आपको बहुत अच्छी क्वांटिटी में बच्चे को देना है। बच्चे को हेल्दी रखने के लिए, बच्चे को एक्टिव रखने के लिए पानी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मालिश हो गया, खाना हो गया, पानी हो गया, ये तीन चीज़ों का तो आपको ध्यान रखना ही है। और आपको क्या ध्यान रखना है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस टाइम पे बच्चा अच्छे से बैठ पाएगा, वो बैठने की कोशिश करे या बैठने में उसका इंटरेस्ट डेवलप हो, उसके आसपास आप टॉयज़ रखो इस तरीके से, या इस तरीके की चीज़ें आप उसके पास रखो कि वो बैठे और उनके साथ खेले। जैसे कि आप बैठ जाओ या साथ में मदर बैठ जाए, या मतलब बेबी के साथ में कोई एक जना बैठ जाओ और एक छोटा सा बॉल आप ले लो, वो बॉल वो आपकी तरफ फेंकेगा और आप उसकी तरफ फेंको बड़ा सॉफ्टली। कुछ इस तरीके की बॉल जो बच्चे को लगे नहीं, आजकल सॉफ्ट टॉयज़ टाइप बॉल भी मिलती है या सिलिकॉन टाइप बॉल्स मिलती हैं, वो आप बच्चे के साथ खेलो और बच्चा आराम से बैठेगा, बच्चे की पकड़ उससे मजबूत होती है, बच्चे का माइंड डेवलप होता है कि ये चीज़ इधर से उधर जाती है और इधर से उधर आती है। तो आप वो गेम भी बच्चे के साथ खेल सकते हो। आजकल कलरफुल रिंग्स आते हैं, उसको स्टैंड में लगाने के लिए आप बच्चे को वो सिखाओ, बैठ के बच्चा वो भी गेम खेल सकता है, वो भी बहुत अच्छा गेम है बच्चे के लिए। तो कुछ इस तरीके के गेम्स आप बच्चे के लिए करो कि बच्चा बैठ के आराम से उसको खेल पाए। तो बच्चा जितनी ज़्यादा देर बैठेगा उसके बोन स्ट्रांग होंगे, उसका बॉडी स्ट्रांग होगा। तो ये आपको हेल्प करना है कि बेबी किस तरीके से ज़्यादा देर बैठ सकता है और साथ साथ आपके खेल सकता है। फिर मैंने आपको बताया कि घुटने के बल जाके वो सामान को लेता है, तो वही आपको अरेंज करना है उस हिसाब से उसके टॉयज़ या इंटरेस्टिंग चीज़ें उसके लिए जो भी वो लेना चाहे। और इस टाइम पे आप उसको चलना ज़रूर सिखाओ, क्योंकि मैंने आपको वीडियो में पहले बताया कि वो सपोर्ट से अभी चलना शुरू हो जाएगा, तो सपोर्ट से तो वो चल ही रहा है, अब आप उसको प्रॉपरली चलना सिखाएं। आप बच्चे के हाथ पकड़ें और आप आगे खड़े हो जाएं और एक एक स्टेप उसको आप चलाएं, या फिर थोड़ी थोड़ी देर के लिए उसको खड़ा करें ताकि वो अपना बॉडी बैलेंस लेना सीखे। बच्चे को किस तरीके से चलना सिखाना है इस पर हमने पूरा वीडियो किया हुआ है, आप चाहें तो वो जाके देख सकते हैं, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा कि किस तरीके से आप बच्चे को चलना सिखा सकते हैं। बट ये एक राइट एज है जब बच्चा सपोर्ट से अच्छे से चल पा रहा है, तो अब आप उसको चलने की प्रैक्टिस कराओ, क्योंकि ये और थोड़ा लेट होता जाएगा तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो बेटर है कि आप अभी से उसको चलने की प्रैक्टिस कराओ तो बच्चा एक आध महीने में चलना अच्छे से स्टार्ट कर देगा। फिर जैसा कि मैंने आपको बताया कि बच्चा अभी थोड़ा सा वर्ड्स बोलने लगता है, एक या दो वर्ड वो बोलने लगेगा, तो आप उसको वर्ड्स की प्रैक्टिस कराओ, बार बार उस वर्ड्स की प्रैक्टिस कराओ। लाइक आपने उसको पापा बुलवाना है तो आप बार बार बोलो पापा पापा पापा, तो आगे से बच्चा आपकी लिपसिंग को देखेगा, वो चीज़ बोलने की कोशिश करेगा। आप जो भी चीज़ों के नाम उसको बताना चाहते हो, जैसे वाटर हो गया या कुछ भी जो भी आप उससे बुलवाना चाहो या उसको बताना चाहो, तो वो उससे बुलवाओ, वो बच्चे को बोलने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। हालांकि बच्चा किस तरीके से जल्दी बोल सकता है इस पर भी पूरा वीडियो है चैनल पे, आप जाके वो भी देख सकते हैं। तो इस टाइम पे बच्चे को चलने की प्रैक्टिस आपको करानी है, बच्चे को बोलने की प्रैक्टिस आपको करानी है, ये सारे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं।
फिर इस टाइम पे जब बच्चा खेल रहा होता है तो वो सपोज़ आपके साथ खेल रहा है या किसी दूसरे बच्चे के साथ खेल रहा है, तो इस समय थोड़ा सा चोट लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं क्योंकि बच्चा बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है, सारी चीज़ें उसके लिए नई होती हैं, बड़ा एक्साइटमेंट के साथ वो उसको करना चाहता है। समटाइम्स क्या होता है, वो इधर उधर चीज़ें खींच रहा होता है या वो आपका ही आपको कुछ खींच रहा होता है, तो आ, कई बारी चोट लगने के चांसेस भी हो जाते हैं। तो उस केस में आप बच्चे को केयरफुली खेलना सिखाओ, उसको डांटो नहीं, उसको प्यार से समझाओ, उसको चीज़ें हैंडल करना सिखाओ, उसको बताओ कि इस तरीके से चीज़ें करते हैं तो ये गलत हो जाती हैं या इस तरीके से चीज़ें नहीं करती हैं। क्योंकि इस इस एज में अगर आप बच्चे को डांट के समझाना स्टार्ट करोगे तो उसका बड़े होते तक का नींव बहुत ख़राब हो जाएगा। तो एज ए पेरेंट्स आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप थोड़ा पेशेंस रखो। इस टाइम पे बच्चा खेलने के लिए बहुत एक्साइटेड होता है क्योंकि वो थोड़ा सा अब खड़ा होना स्टार्ट हो गया है तो उसको सारी चीज़ें करने को मन करता है। तो कुछ चीज़ें ऐसे में टूट जाती हैं या कुछ आ, कुछ जो भी उसके साथ खेल रहा होता है उनको कुछ हार्म हो सकता है। तो आप बच्चे को करेक्ट करो, उसको आप डांटो नहीं, प्यार से उसको आप समझाओ। ऐसे टाइम पे आप बेबी को स्टोरी सुना सकते हो, उसको आप स्टोरी सुनाओ, उसको आप बुक्स इंट्रोडक्शन कराओ बुक से। हो सकता है कि अभी बुक्स आप उसको दो तो वो फाड़ने की कोशिश करे, तो आप इस तरीके की बुक्स अरेंज कर लो जिनके पेजेस लेमिनेटेड रहते हैं, जो फट नहीं पाते या जिनके ऊपर बड़े कलरफुल से पिक्चर्स बने होते हैं, बच्चा उसको देखने में बहुत इंटरेस्टेड होता है। वो कलरफुल पिक्चर्स को देख के आप उनको बताओ कि ये ये चीज़ होती है, ये चीज़ होती है। हो सकता है कि बच्चा उस टाइम पे पूरे तरीके से सीख नहीं पाए, बट जैसे जैसे आप उसको चीज़ें बताते हो वो उसको दिमाग में लेना स्टार्ट करता है, वो चीज़ें से को पहचान करना शुरू करता है। तो आप उसको बुक से ज़रूर इस टाइम पे इंट्रोडक्शन कराओ, वो बहुत ज़रूरी है इस टाइम पे। और आप बच्चे को इस टाइम पे स्टोरी सुना सकते हो, उनको अपनी जो भी लैंग्वेज है आपकी उस लैंग्वेज में आप बच्चे को स्टोरी सुनाओ। स्टोरी सुनना बच्चे को बहुत अच्छा लगता है और ये चीज़ें आप कर सकते हो, बच्चे के साथ स्टोरी सुनाना और बच्चे को बुक्स का सब करना। और जो भी बच्चा कर रहा है उसमें आप उसको एनकरेज ज़रूर करो, लाइक वो थोड़ा सा आप उसको खड़ा करने की कोशिश कर रहे हो तो आप उसको और ज़्यादा एनकरेज करो कि वाह वो आपने बहुत अच्छा किया है, कुछ इस तरीके से, जिस भी तरीके से आपका बेबी एनकरेज होता है उसको आप हमेशा हेल्प मत करो। लाइक आप उसको चलाने की कोशिश कर रहे हो तो हमेशा आपने उसके हाथ पकड़े हुए हैं सिर्फ इस डर से कि बच्चा गिर जाएगा, पर ये सही नहीं है। आप जब उसको कोई ऐक्टिविटी करा रहे हो या बच्चा खुद भी कोई ऐक्टिविटी कर रहा है तो हो सकता है वो ऐक्टिविटी कभी कोई गलत कर दे, तो आप उसको बाद में करेक्ट कर सकते हो। आपको पहली चीज़ ये करनी है कि आपको हमेशा हर एक ऐक्टिविटी पे बच्चे को एनकरेज करना है और हर टाइम उसको हेल्प नहीं करना है, उसको कुछ चीज़ें खुद करने दें। आ, वो बच्चा तभी सीखेगा कि आ, किस तरीके से चीज़ों को किया जाता है और बच्चे को ये समझ में आएगा कि हर टाइम आप उसके पास हेल्प के लिए अवेलेबल नहीं हो, बच्चे को कुछ चीज़ें खुद ही करनी है। उससे बच्चे का बेस स्ट्रॉन्ग होता है, बच्चे की नींव मजबूत होती है। तो ये चीज़ें आप बच्चे के साथ करो। अब ये डिस्कस कर लेते हैं कि ऐसा कौन सा टाइम है जब आपको डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लेना चाहिए, इस एज में बच्चे के साथ क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
तो बड़ा शॉर्ट में मैं आपको बताऊंगी जो भी एक्टिविटीज़ मैंने आपको बताई कि बच्चा ये एक्टिविटीज़ कर सकता है। कुछ बच्चे एक्टिविटीज़ को राइट टाइम पे कर लेते हैं, कुछ बच्चे एक्टिविटीज़ को थोड़ा जल्दी भी कर लेते हैं, बट कुछ बच्चे एक्टिविटीज़ को थोड़ा लेट भी करते हैं। बट uh, हर बच्चे एक्टिविटीज़ कर लेते हैं। बट जो भी मैंने आपको एक्टिविटीज़ बताई टेन टू ट्वेल्व मंथ्स के अकॉर्डिंग, अगर आपका बच्चा बारह महीने स्टार्ट होते या बारहवां महीना ख़त्म होते तक भी ये एक्टिविटीज़ नहीं कर पा रहा है या ये एक्टिविटीज़ में थोड़ा भी अपना इन्वॉल्वमेंट नहीं दिखा रहा है, तो आपको ज़रूर डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर वो आपको एक्टिव नहीं लग रहा है, वो आपको ढीला ढाला सा लग रहा है, वो अभी भी ठीक से बैठ नहीं पा रहा है, सपोर्ट से बैठता है, या वो अभी भी अपना नेक नहीं संभाल पा रहा है, या मैंने आपको बताया कि बच्चा घुटनों के बल जाके चीज़ों को पकड़ने की कोशिश करता है, उसमें इंटरेस्ट दिखाता है, या सपोर्ट के साथ खड़े होने की कोशिश करता है, अगर बच्चा ये सब नहीं कर रहा है, अगर इस एज में भी आपको लग रहा है कि वो बोल नहीं पा रहा है, वो एक आधा वर्ड भी नहीं बोलता, या आप उसको गोदी में लेने के लिए बुलाते हो तो वो अपने हाथ नहीं खोलता, मतलब गोदी में आने के लिए कोई साइन नहीं देता, या ऐसा कुछ भी जो आपको लग रहा है कि इस एज में जो मैंने आपको बताया कि जो जो सब चीज़ें होनी चाहिए वो बच्चा वो चीज़ें नहीं कर रहा है, एक बार ज़रूर आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लो। हो सकता है ये नॉर्मल हो, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि कुछ बच्चे चीज़ों को थोड़ा लेट करते हैं, तो हो सकता है आपके डॉक्टर कहें कि वो थोड़ा लेट भी ये चीज़ को कर लेगा, ऐसी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, बट इन केस कुछ प्रॉब्लम है तो सही टाइम पे आपको पता लगेगा कि बच्चे के अंदर कुछ प्रॉब्लम है और इस टाइम पे उसका ट्रीटमेंट हो जाना चाहिए। तो बच्चे के साथ थोड़ी सी भी केयरलेसी ना बरतते हुए, हमेशा बच्चे के साथ थोड़ी सावधानी बरतते हुए, आप, आपको अगर लग रहा है कि बच्चे के साथ ऐसा थोड़ा भी कोई प्रॉब्लम है तो ज़रूर से ज़रूर अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। मैं फिर से कहूँगी कि हो सकता है आपके डॉक्टर कहें ये नॉर्मल है, बट पॉसिबिलिटी है कि बच्चे में कुछ प्रॉब्लम हो और राइट एज पे उसका राइट ट्रीटमेंट उसको मिल जाएगा, तो ये बच्चे के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा और आपके लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.